तो क्वेश्चन में क्या लिखा है, consider the following two statements. तो फिर से अपने पास दो स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, ए और बी। ए में क्या बोला है कि linear momentum of a system of particles is zero, और सेकंड में क्या है, kinetic energy of a system of particle is zero. तो दोनों स्टेटमेंट का मतलब समझते हैं भाई। Linear momentum का zero होने का मतलब हुआ कि L of the system is zero, ठीक है, सॉरी एल बोलता हूँ, P, P of the system is zero. अब क्या है ना कि Linear momentum का zero होने का मतलब होता है कि mass of the system into velocity of centre of mass जो है वो zero आ गई। तो इसका मतलब वी सी भी क्या आ गया, zero आ गया। इसका मतलब centre of mass जो है वो रेस्ट पे है। तो centre of mass rest पे होने का ये तो मतलब नहीं होता कि सारे के सारे particles रेस्ट पे हैं। फॉर एग्जांपल एक तो अच्छा सा एग्जांपल अगर मैं ले लूँ इन दो particles का, दोनों का मास बराबर है मान लेते हैं, और दोनों बराबर स्पीड से ऐसे आ रहे हैं, तो इसका मोमेंटम इधर है, इसका मोमेंटम इधर है, दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे और नेट मोमेंटम क्या हो जाएगा, zero हो जाएगा। पर इसका मतलब ये तो नहीं हुआ कि इसकी Kinetic energy और इसकी Kinetic energy एक दूसरे को कैंसिल हो कर देगी, ऐसा तो नहीं है। Kinetic energy वेक्टर तो होती नहीं है, दोनों की Kinetic energy ऐड होएगी, ठीक है ना। तो Linear momentum का zero होने का मतलब ज़रूरी नहीं है कि Kinetic energy zero हो, जैसा कि अपन लोग इस केस में देखें, ठीक है। अब Kinetic energy zero है तो क्या है देखते हैं। Kinetic energy zero का मतलब भाई देखो, सारे के सारे particles को रेस्ट पे रहना पड़ेगा, सारे के सारे, जैसे मान लो यहाँ पर पाँच छः पार्टिकल है, तो अब kinetic energy again scalar quantity है, ऐसा कभी नहीं हो सकता कि कोई एक चले, मान लो कोई मान लो ऐसे पॉजिटिव साइड में जा रहा है या इस डायरेक्शन में जा रहा है और एक इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो ऐसा तो नहीं है कि ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है और दोनों कैंसिल आउट हो जाएगी, ऐसा तो नहीं होएगा, स्केलर क्वांटिटी है। तो कोई एक भी अगर चल रहा है, ठीक है ना, तो Kinetic energy सिस्टम की zero नहीं हो सकती, ठीक है ना। इसका मतलब अगर पूरे सिस्टम की Kinetic energy zero है तो सारे के सारे particles, सारे के सारे, है ना, ये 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 सारे के सारे particles रेस्ट पे होना कंपलसरी है। अब सोचो जब सारे रेस्ट पे होंगे तो सबका इंडिविजुअल मोमेंटम zero होगा, तो जब जब सबको जोड़ोगे तो सिस्टम का टोटल Linear momentum भी zero ही आएगा, ठीक है। तो बी जो है वो ए को इम्प्लाई कर रहा है, जैसा कि अपन लोग यहाँ पर देखें, लेकिन ए बी को इम्प्लाई नहीं कर रहा, जैसा कि अपन लोग यहाँ पर देखें, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो गया, D again, B implies A but A does not imply B, ठीक है। Thank you.